नमस्कार, मैं हूं जमशेद खान और आप देख रहे हैं 24 TV network Rajasthan. हर रोज़ की तरह हमारा एक खास प्रोग्राम एक मुलाकात, और आज के हमारे मेहमान हैं प्रकाश भिदोड़ी। जानेंगे क्या भिवाड़ी की क्या सोच है, आने वाले समय में वो क्या करने वाले हैं भिवाड़ी के लिए। और देखा जाएगा कि कुछ समय यहाँ पे नगर परिषद के चुनाव भी है, शायद कि बच्चे बच्चे पे और बूढ़ों पे, जवान पे, हर जगह पे यही है क्या आने वाले समय नगर परिषद में कौन चेयरमैन बनेगा, कांग्रेस का बनेगा, बीजेपी का बनेगा या किसका बनेगा। इसी सिलसिले को लेके आज हमारे मेहमान हैं प्रकाश भिदोड़ी। नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
तो आप क्या सोच रखते हैं भिवाड़ी के बारे में?
मेरी सबसे पहली सोच तो ये है कि भिवाड़ी को जैसे पार्टी बंदी जो खेमे बंदी हुई पड़ी है उससे ऊपर उठ करके क्षेत्र के विकास की बात की जाए। और क्षेत्र में जैसे अब हम देख रहे हैं कि भाई 10 साल से संदीप दायमा जी चेयरमैन है, लेकिन UIT का भी यहाँ पे पैसा आता है और रिको भी यहाँ पे काम कर रही है, लेकिन जो हमारी सड़कें हैं और जो हमारी ये नालियाँ वगैरह हैं ये लगभग लगभग ये लगा लो ब्लॉक ही बनी रहती हैं। जो भी पानी आता है बरसात में तो यहाँ का हाल बेहाल हो जाता है। हमारा मेन उद्देश्य ये है न कि किसी पार्टी बंदी से, न कि उससे ऊपर उठ करके ये सोचना है कि क्षेत्र का विकास कैसा हो, आम आदमी का विकास कैसे हो। यहाँ पे भिन्न भिन्न समुदाय के लोग रहते हैं और देश के भिन्न भिन्न कोनों से आए हुए यहाँ पे लोग रह रहे हैं, जो नौकरी कर रहे हैं चाहे व्यापार कर रहे हैं। और सबसे महत्वपूर्ण एक धार्मिक बात भी कि ये बाबा मोहन राम की बहुत पावन धरा है, जो कि एक विशेष महत्व है इस धरा का। और मेले में हर वर्ष मेला भी लगता है, छमाही मेला भी लगता है, दोज पे भी मेला लगता है, लेकिन वहाँ पे जो इंतज़ाम है वो पूर्ण रूप से सही नहीं हो पाते। हर बार कोई ना कोई घटना ऐसी चैन स्नैचिंग की या किसी के कोई वस्तु छीन ली जाती है, पर्स छीन लिया जाता है, तो उस पर भी प्रशासन और ये जो हमारे जनप्रतिनिधिगण हैं वो उस पर भी ध्यान दें। और मेरी तो यही है कि सबसे जो सर्वोपरि है कि वातावरण बिल्कुल अनुकूल रहे, हरा भरा रहे। हमारे यहाँ पे इतनी फैक्ट्रियाँ हैं जो पॉल्यूशन फैला रही हैं। हम श्वास लेते हैं तो हमारे अंदर श्वास की जगह पॉल्यूशन ही जा रहा है। और जो हमारा भूजल है वो बिल्कुल ख़राब हो गया है। एक तरह से लगा लो कि हम केमिकल पी रहे हैं, बिना उसको ट्रीट किए, बिना उसको RO plant के लगाए, बिना उसको RO के हम उस जल को तो पी ही नहीं सकते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण तो ये है कि हमारी जो आने वाली पीढ़ी है वो कहाँ पे पानी पिएगी।
और दूसरी बात यह कि जितनी भी कुछ कंपनियां हैं, सभी कंपनियां प्रदूषण नहीं फैला रही हैं, लेकिन जितनी भी कंपनियां प्रदूषण फैला रही हैं उनके अतिरिक्त उन पर प्रशासन की तरफ से कड़ी कार्रवाई का नियमों को बिल्कुल कड़ा उनको आदेश देना चाहिए कि नियमों का पालन करें, जिससे कि जो यहाँ पे आम आदमी रह रहा है, चाहे वो बाहर का है चाहे यहाँ का स्थायी निवासी है, वो एक शुद्ध वातावरण में अपनी श्वास ले सके। और हमारे आने वाली पीढ़ी भी इस जल को बचाना है, हमारी आने वाली पीढ़ी भी वह कल को इस जल का प्रयोग कर सके, नहीं तो उन्हें यहाँ से इस क्षेत्र को छोड़ के जाना पड़ेगा। अंततः मैं एक ही बात कहूँगा जो कि सबसे महत्वपूर्ण है इस क्षेत्र के लिए, कि वो ये है कि भाईचारा, अमन चैन और क्षेत्र के विकास की बात हो, न कि गुटबाजी या राजनीति की बात हो। सर्वोपरि क्षेत्र के विकास को रखा जाए। अगर क्षेत्र का विकास होगा तो प्रत्येक आदमी अपना आप ऊपर उठ जाएगा। और मैं ये कहना चाहूँगा कि किसी की भी टांग खींचने के बजाय उसका हाथ खींचो, अपने आप आदमी सब लोग अपने आप ऊपर उठते चले जाएंगे। बस मेरे तो यही है कि वह क्षेत्र के सभी हंसी खुशी रहें, आबाद रहे, मेरा देश खुशहाल रहे। जय हिंद।
तो आपको लगता है कि सारा लोग एक मिलजुल के भिवाड़ी के विकास की गति बढ़ा सकते हैं। प्रकाश जी, आपको मैं थोड़ा सा ये बता दूं, यहाँ 4000 कंपनी है, तो आपको क्या लग रहा है कि क्या विकास यहाँ पे कम हुआ है?
नहीं, देखा जाए तो संसाधन पूर्ण थे, सरकार भी थी, केंद्र में भी सरकार थी, यहाँ पे भी सरकार थी, राज्य में भी भारतीय जनता पार्टी की, लेकिन संसाधन पूर्ण होने के बाद भी हम वो विकास नहीं कर पाए जो इस क्षेत्र का विकास होना था। अब हमें बैठ करके या फिर जो राजनेतागण है, जनप्रतिनिधिगण है, उनको इस बात पे विचार करना चाहिए कि हम वो विकास, उतना विकास क्यों नहीं कर पाए, हम पिछड़ क्यों गए। यदि संसाधनों की कमी थी तो बढ़ाए भी जा सकते थे। हमारे पास सरकार थी, केंद्र में भी सरकार थी भारतीय जनता पार्टी की, यहाँ पे भी सरकार थी। तो अब मैं यही चाहूँगा कि जो नई सरकार आई है वो हमारे नगर परिषद भिवाड़ी की तरफ ध्यान दे और यहाँ के विकास में अपना अहम योगदान दें जो नेतागण हैं, और जिससे कि यहाँ का विकास और अधिक से अधिक हो सके।
तो आपको क्या लगता है कि भिवाड़ी में एक कैसा नेता हो जो भिवाड़ी के लिए विकास के लिए एक गति बढ़ाए? आपको ये सोचे, इस बारे में भिवाड़ी में क्या कहेंगे आप?
भिवाड़ी का नेता ऐसा होना चाहिए जो सभी को साथ लेके चले, चाहे वो छोटा है चाहे बड़ा है चाहे किसी भी जाति वर्ग विशेष का है, वो सभी जाति समूह या फिर यहाँ पे कोई व्यापार कर रहा है, सभी को साथ लेके चले, तभी भिवाड़ी का विकास सही मायने में हो पाएगा। और ये जो जितने भी नए सड़कें वड़कें हैं, जो भी कुछ हैं, ये इन पर प्रशासन पर दबाव दे कि यहाँ पे सुचारू रूप से अपना काम करें, समय पे काम करें, जिससे कि हमें जो ये कठिनाइयाँ और जो अवरुद्धपन हो जाता है, सड़कें रुक जाती हैं, इस कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े हमें।
तो आपकी क्या नज़र में है कि क्या भिवाड़ी का जो विकास की गति रुकी हुई है, ऐसे कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो भिवाड़ी के लिए कारगर साबित हो सकते हैं, जो ऐसे मुद्दों पर काम होना चाहिए?
भिवाड़ी के मुद्दे हैं, एक तो जो ये क्या नाम जो प्रशासन है, प्रशासन आम जन की सुनता ही नहीं है, जिसका कारण है नेताओं का ढीलापन। जो नेता ऐसा होना चाहिए कि प्रशासन आम जन की भी सुने और प्रशासन जो विकास का कार्य है उसको भी सुचारू रूप से करे, तब भिवाड़ी का विकास होगा।
तो देखा आपने हमारे पास आज हमारे मेहमान था प्रकाश बिधूड़ी, जो उसकी सोच थी कि भिवाड़ी की विकास की गति के लिए सब में हाथ से हाथ मिला के सभी नेता हो, आम जनता हो, सबको भागीदार बनना होगा, तो तभी भिवाड़ी का विकास होगा।